What is up everybody, welcome back to the vlog। और आज के वीडियो में हमारे पास एक काफ़ी स्पेशल इंस्टॉलेशन है। ये है art of motorcycles का ट्यूरिंग हैंडल बार। वैसे तो ये 390 एडवेंचर और 390 ड्यूक के लिए आता था, लेकिन अब ये 250 ड्यूक के लिए भी कंपेटेबल है। ऑल्दो उन्होंने मेरे को कॉल किया था कि आप ये जो इसका हैंडल बार का ये सेक्शन है, क्लैंप वगैरह, इसका फ़ोटो भेजिए ताकि इसकी फिटिंग वो चेक कर सके। तो ये चेक किया हुआ ये, लेकिन अब आज इसका इंस्टॉलेशन करेंगे। वैसे तो मेरे को खुद करना था, लेकिन टूल्स की कमी होने के कारण मैं इसको नहीं कर सकता, तो फिर इसको ले जाके हम कराएंगे शॉप पर इंस्टॉल। और तो चलिए चलते हैं। हम आ चुके हैं हमारी फेवरेट शॉप पर। ये है हमारे रजत भैया और ये हमारे हर्षद भैया।
हाय। हेलो।
तो फिर आज यहीं पर इंस्टॉलेशन करेंगे। एक्चुअली क्या है कि ये हैंडल बार इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है कि इसके ऊपर जो स्विच लगते हैं, स्विच का कोई भी होल नहीं किया था, तो उसको होल को करके और उसको फिट करना पड़ेगा। प्लस मेरे पास एक दो एलन की जो आती है हैंडल क्लैम्प खोलने की, वो भी नहीं पड़ी है, तो मैंने कहा अपन यहीं से इंस्टॉलेशन करवा लेंगे। एक बार इसका अनबॉक्स करते हैं, फिर देखते हैं क्या क्वालिटी है, साथ में क्या क्या है। हालांकि इसमें सब कुछ इंक्लूड होना चाहिए क्योंकि इसके अंदर क्लच की केबल स्टॉक नहीं लगेगी, ऐसा ऑनलाइन लिखा हुआ था। अब देखते हैं, खोलते हैं पार्सल में क्या क्या साथ में आया है। चलो एक बार अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर आगे का काम करते हैं। तो अनबॉक्सिंग करने के बाद हमारे पास 4-5 सामान आए हैं। सबसे पहले thank you card आया art of motorcycles की तरफ से, जिसके ऊपर जीनत भाई का साइन, और ये रहा हमारा हैंडल बार। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, ओवरऑल पेंट फिनिश वगैरह, यहाँ पर इनका लोगो बना हुआ है, ये रहा। और साथ में इन्होंने क्या क्या दिया है, ये बार एंड वेट्स दिए हैं विद इसकी जो भी कंपेटेबल एलन की है वो, और एक ये क्लच की एक्सटेंशन केबल दी है। अभी कौन सी बाइक की है वो तो पता नहीं, लेकिन इस पर होपफुली लग जानी चाहिए। 4 सामान आए हैं। अब इंस्टॉलेशन। ऑलराइट, तो हमारे ओल्ड हैंडल की डिसअसेंबली स्टार्ट हो गई है। अभी इसके अंदर से ये हैंड गार्ड खुलेंगे, स्विच खुलेगा, ये थ्रोटल की जो असेंबली ये खुलेगी, और फिर इसको नया वाला हैंडल डालते हैं। कहाँ रखा हुआ है हमने, ये पड़ा हमारा न्यू हैंडल। इसका वेट तो वैसे स्टॉक से ज़्यादा लग रहा है, लेकिन अब पुराना खुलेगा उसके बाद पता पड़ेगा कि उसका वेट कितना है। लेकिन ओवरऑल काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी, पेंट वगैरह जैसा कि art of motorcycle से एक्सपेक्ट किया है। अब देखते हैं कि पूरी <clears throat> installation के बाद क्या रिस्पॉन्स रहता है। ये हमारा स्टॉक हैंडल बाहर आ चुका है और अब इसको निकाल के देखते हैं कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है।
ऑलराइट, तो हमारा पुराना हैंडल बार हमने गाड़ी से खोल लिया है। कहाँ गया, ये पड़ा पुराना हैंडल बार। इसके और नए वाले हैंडल बार के वजन में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। ये बहुत लाइट है, नया वाला जो art of motorcycle का हैंडल है उसका वेट काफ़ी अच्छा है, <clears throat> काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। अब देखते हैं, देखो रजत भाई इंस्टॉल कर रहे हैं। सो हैंडल लगाने के टाइम हमारे को एक छोटी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। वो प्रॉब्लम ये है कि जो स्टॉक हैंडल बार है इसकी थिकनेस art of motorcycle वाले हैंडल से थोड़ी सी ज़्यादा है। तो इसकी वजह से <clears throat> जो इसका ये वाला क्लैंप है, ये क्लैंप फिट होने के बाद यहाँ पर क्लियरेंस बन रही है जिसमें कि वो हैंडल टाइट नहीं हो रहा है। तब इसके लिए हमने वापस
ये स्टॉक हैंडल का थिकनेस मोटा है और जो अपना art of motorcycle का हैंडल बार है,
500 का रहेगा फिर वो।
हाँ, तो ये ड्यूक 250 के लिए मंगाया था हमने।
हाँ, क्लैंप दिया है ना उसमें एक्स्ट्रा।
नहीं, क्लेम नहीं निकला भाई इसमें।
देखो हाफ साइड का देखिए क्लैंप रहेगा उसमें, हाफ राउंड का क्लैंप रहेगा देखो उसमें।
हाँ, ये देखता हूँ पैकेज में मेरे को जो है भाई हैंडल है और खाली केबल है वो RS 200 का।
हाँ वही अंदर
हाँ जी जी,
हाफ ऐसा कटा हुआ हाफ का क्लैंप रहेगा।
चलो देखता हूँ मैं एक बार और।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ।
इस पॉइंट के बाद हमारा काम थोड़ी देर के लिए रुक गया था। जो मेटल की बुशिंग्स हैंडल बार के साथ सप्लाइड होनी चाहिए थी वो किसी रीज़न के वजह से नहीं आ पाई, या फिर वो शिप करना भूल गई, या कुछ भी कारण हो सकता है। तो अब इस जगह पर आकर हम हैंडल को आगे नहीं लगा सकते थे क्योंकि हैंडल उस क्लैम्प में लूज़ बैठ रहा था। तो हमने सोचा कि हम इसका एक खुद ही बना देते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमने मेटल की दो पीसेस लिए और उनको हाफ सर्कल में बेंड करके एक बार तो हैंडल फिट कर दिया। मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या चीज़ हमने कस्टम बनाई है जो कि साथ में आनी चाहिए थी, लेकिन चलो कोई इतना इशू वाली बात नहीं है। ये रही वो मेटल की क्लिप्स जो हमने बनाई है, यहाँ पर दिखेंगी। इसको मैं ये रही इस टाइप की कुछ मेटल की बुशिंग आनी चाहिए। हालांकि ये तो दो पतली मेटल की पट्टियों को बेंड करके हमने बनाई है। ये दो यहाँ पर हैं और दो इस साइड हैं, जिसकी वजह से हैंडल इस पर स्टर्डी रहता है। लेकिन कोई बात नहीं, होता रहता है। देखो शिपिंग के टाइम पे कुछ भी चीज़ लूज़ हो सकती है, लेकिन ध्यान रखिए जब कभी भी आप हैंडल बार मंगाएं स्पेसिफिकली इस मॉडल के लिए तो हमेशा चेक करें कि ये मेटल की बुशिंग्स आपके पैकेज में आई है या नहीं आई है। क्योंकि चलिए हमने तो जुगाड़ कर लिया, लेकिन हो सकता है कि आपके पास कोई फैसिलिटी नहीं हो इसको मोड करने की। हालांकि इसमें अभी भी हल्का सा गैप है, लेकिन हैंडल अभी भी फर्म है, इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Next to the video. Clamp जब भी शिप होंगे तब उनके साथ अपन लगाएंगे, लेकिन आज तो हैंडल को कैसे भी करके फिट करेंगे। देखते हैं आपको जुगाड़ कैसे भी करके आज हैंडल बार को लगा के जाएंगे यहाँ से।
ठीक है अर्जुन भैया, बिल्कुल
ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत लगे
करते हैं।
ठीक है,
ठीक है, अभी तो परफेक्ट लग रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
चलो ठीक है भाई, चलो मिलते हैं फिर, ठीक है।
अब थोड़े दिन चला के देखते हैं, ठीक है। चलो okay okay okay. All right guys, so finally हमारा हैंडल बार लग चुका है और I can tell straight away stock handle bar के मुकाबले इसकी राइडिंग पोस्चर और जो ग्रिप है वो काफ़ी अच्छी है। जो हैंडल है बहुत ज़्यादा अपराइट हो गया है। स्टॉक हैंडल के ऊपर मैंने राइजर्स भी लगा रखे थे, लेकिन ये बिना राइजर्स के भी काफ़ी अच्छी राइडिंग पोजीशन प्रोवाइड कर रहा है। अब इसको थोड़ा कहीं राइड पर ले जाने के बाद ही एक्चुअल यूज़ तो पता पड़ेगा कि कितना इफेक्टिव है और क्या है। बाकी फर्स्ट इंप्रेशन तो काफ़ी अच्छे हैं, otherwise everything is fine. So I think आज के व्लॉग के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you guys so much for watching. और नेक्स्ट टाइम अगर आप कभी भी ड्यूक का हैंडल बार खरीदेंगे art of motorcycle से, तो I think कि आपको पता है कि किन चीज़ों का ध्यान रखना है। अदरवाइज़ इस वीडियो के लिए इतना ही। Axion signing out.